Hello guys, welcome to all of you LEARN WITH ME। स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel LEARN WITH ME में। तो दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक हमारे चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है तो प्लीज़ इसे SUBSCRIBE कर लीजिएगा, और अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो इसे लाइक कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा। चलिए पार्ट आज हम पढ़ने वाले हैं Blood Relation का Part-3। Part-1 में मैंने क्या पढ़ाया था, कुछ बेसिक सी चीज़ें हमने डिस्कस की थी, ठीक है। Part-2 में मैंने क्या बताया था, हु और इसका बताया था, और कुछ क्वेश्चन हमने सॉल्व किए थे जो कि कितने मेंबर्स तक के थे, 4 मेंबर्स तक के, ठीक है, 4 से 5 मेंबर्स तक के। आज हम Part-3 पढ़ेंगे। Part-3 में मैं आप लोगों को कुछ क्वेश्चन करवाऊंगी जो कि 6 से 8 मेंबर वाले क्वेश्चन रहेंगे, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन ये रहा आप लोगों के सामने, ठीक है। क्या लिखा है इसमें, हिंदी और इंग्लिश दोनों पे लिखा है। आप लोगों को जिस लैंग्वेज पे इजी लगता हो आप उस लैंग्वेज से इसे पढ़िएगा और समझने की कोशिश कीजिएगा, ठीक है। चलिए, there are 6 member in a family. 6 member है फैमिली में। कौन कौन से मेंबर हैं, J K M N P Q, ठीक है। मैं यहाँ पे ऐसे ले रही हूँ, एग्जाम में ऐसे भी पूछ सकता है और जैसे किसी का नाम भी पूछ सकता है। जैसे एक का नाम रख दिया इसने राम, एक का नाम रख दिया इसने श्याम, ऐसे ही सबका नाम ही रख सकता है, ठीक है। हम यहाँ पे J K M N P Q से लेके पढ़ेंगे, ठीक है। क्या लिखा है, 6 मेंबर है फैमिली में। अब क्या बोल रहा है, J is son of K। अब हम डायग्राम बनाना स्टार्ट कर देंगे। क्या बोल रहा है, जे क्या है, बेटा है के का, के का बेटा है तो के के नीचे आ जाएगा जे, और बेटा है तो ये क्या हो जाएगा प्लस, क्योंकि ये मेल मेंबर है, बेटा है तो, ठीक है। J is son of K, but आगे क्या बोल रहा है, लेकिन क्या है, K is not the mother of J, लेकिन क्या है, के मम्मी नहीं है। तो जे जब इनका के का बेटा है तो या तो ये इनकी मम्मी होगी या तो इनकी पापा होगी। और जब बता दिया है कि के क्या है, मम्मी नहीं है, मतलब क्या है, ये क्या है, पापा है, ठीक है। आ रहा है समझ में, मम्मी नहीं है मतलब क्या हो गए, ये क्या हो गए, पापा हो गए, ठीक है भाई। अब क्या बोल रहा है आगे, N is daughter of M, ठीक है। एन क्या है, एम की बेटी है। एन और एम के बारे में यहाँ पे कुछ इन्फॉर्मेशन दी है नहीं, तो हम इस इन्फॉर्मेशन को छोड़ के आगे चलते हैं, ठीक है। M is married to K, who is married to की के लिखा है तो हु किसके लिए यूज़ हुआ है, जो क्या है हु के पहले लिखा है, के पहले क्या लिखा हुआ है, M. M is married to K, मतलब एम की शादी किसके साथ हुई है, के के साथ हुई है, ठीक है। एम की शादी हुई है के के साथ, और जब ये मेल मेंबर है तो ये क्या हो जाएंगी, फीमेल हो जाएंगी। ये इनके हस्बैंड है तो एक क्या हो जाएंगी, इनकी वाइफ हो जाएंगी, और शादी हुई है इसलिए हमने ऐसे लगा दिए, ठीक है।
अब क्या बोल रहा है, N is daughter of M पहले लिखा हुआ था, हमें ये पता है एन क्या किन की बेटी है, एम की बेटी है। तो ए के और एम क्या है, हस्बैंड वाइफ है, जे इनका बेटा है, तो एन भी क्या हुई इनकी बेटी हो गई। N is daughter of M लिखा है, एन क्या है इनकी बेटी है के और एम की, ठीक है। अब क्या लिखा है, who is married to K, ये तो हमने कर दिया। अब क्या लिखा है आगे, Q is the brother of J, Q क्या है, जे का भाई है, ठीक है। तो क्यू क्या आ गया, जे का भाई आ गया, ठीक, भाई बहन है तो एक ही रो में आ गए जे एन क्यू, ठीक है। अब क्या बोल रहा है, P is brother of K, P क्या है, के का भाई है, तो पी और के एक साथ आ गए, पी क्या है, के का भाई है, ठीक है। तो ये डायग्राम मुझे इस सेंटेंस से मिल गया। अब मैं क्या करूँगी, अब मैं बढ़ती हूँ आगे। ये तो मुझे डायग्राम से मैंने ये डायग्राम मैंने बना लिया, क्वेश्चन पढ़ के जो स्टेटमेंट लिखा था उस स्टेटमेंट से मैंने ये डायग्राम बना लिया, ठीक है। अब चलते हैं हम हमारे क्वेश्चन की तरफ। तो क्वेश्चन ये रहा आप लोगों के सामने। सबसे पहला क्वेश्चन लिखा है how many males are there, यहाँ पे टोटल कितने मेल्स हैं, ठीक है, कितने पुरुष है पूछ रहा है। तो प्लस वाले को आप काउंट कर लीजिए, ये एक आ गया, ये दो आ गया, ये तीन आ गया और ये चार आ गया। टोटल कितने मेल मेंबर हैं, चार मेल मेंबर है, ठीक है। पहले का आंसर पता चल गया। दूसरा क्या पूछ रहा है, how is K related to J, how is K related to J, K क्या है, जे से कैसे संबंधित है, जे ये रहा, के ये रहा, जे क्या है, के से कैसे संबंधित है, सॉरी क्या पूछा है, के रिलेटेड टू जे, मतलब के क्या है, जे से कैसे संबंधित है, जे का क्या है, के पापा है, पापा है मतलब क्या आ गया, फादर, ठीक है। हाँ, के क्या है, जे से कैसे संबंधित है, पापा है इनका, के जे का पापा है मतलब क्या आ गया, फादर, ठीक है। आ रहा है समझ में। चलिए बढ़ते हैं अब हम आगे अपने तीसरे क्वेश्चन की तरफ। क्या लिखा है तीसरा क्वेश्चन हमारा, how is P related to M. अब क्या पूछ रहा है, पी एम से कैसे संबंधित है, ठीक है। तो पी का एम से रिश्ता क्या है, पी क्या है, एम का, एम का ये पति है, ठीक है। एम का क्या है, ये क्या है, एम का पति है। एम का पति कौन है, के, और पति का भाई क्या हो गया इनका, ब्रदर इन लॉ। देवर और जेठ कुछ भी हो सकता है, हमें पता नहीं है, तो हम क्या लिखते हैं इसमें, ब्रदर इन लॉ, ठीक है। लिखा क्या रहेगा, ब्रदर इन लॉ। एम का पति है के और एम का पति है के और के का भाई है पी, तो पी एम से कैसे संबंधित है, ब्रदर इन लॉ है, ठीक है। एम का ब्रदर इन लॉ है पी। अगला क्या बोल रहा है हमारा चौथा question, how is Q related to K. Q कैसे संबंधित है के से, क्यू ये रहा भाई, क्यू ये रहा हमारा, क्यू के से कैसे संबंधित है, के क्यू का पापा है, के क्या है क्यू की क्यू का बेटा है, ठीक है। तो क्यू कैसे संबंधित हो गया के से? बेटा है इनका। क्यू किनका बेटा है? के का। क्यू के से कैसे संबंधित है पूछा है, मतलब क्या है, क्यू का रिश्ता क्या है के के साथ, तो के का क्यू क्या है, बेटा है, ठीक है। पहला का आंसर आ गया हमारा फोर, दूसरा का आ गया आंसर हमारा फादर, तीसरे का आंसर आ गया ब्रदर इन लॉ और चौथे का आंसर आ गया हमारा सन, ठीक है। अब अगला क्वेश्चन मैं लेके चलती हूँ। मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को ये पूरा समझ आ चुका होगा। तो चलिए अब हम बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन ये रहा आप लोगों के सामने। अब आप लोग यहाँ पे वीडियो को पॉज कीजिएगा और इस क्वेश्चन को डायग्राम बना के रख लीजिएगा, ठीक है। फिर मैं जो क्वेश्चन बताऊंगी उसको आप आगे कीजिएगा। आप पहले आप लोग देखिएगा कि क्या आप लोगों ने डायग्राम सही बनाया है मेरे जैसे। अगर सही बनाया तो आगे चलिएगा, फिर क्वेश्चन से उसका आंसर निकालिएगा, ठीक है। चलिए अब हम मैं यहाँ पे आप लोगों को सॉल्व करवा रही हूँ, ठीक है। क्या लिखा है, L is the father of P. L क्या है, पी का पापा है। एल क्या है, पी के पापा है, ठीक है। अभी क्या बोल रहा है, who is father of S. Who किसके लिए यूज़ हुआ है, हु उसके लिए यूज़ होता है जो क्या है, हु के सामने रहता है, मतलब पी के लिए यूज़ हुआ है, ठीक है। P is father of S. P क्या है, पी भी पापा है, किनके पापा हैं, एस के, ठीक। अभी तक हमें एस का जेंडर नहीं पता, आगे पता चल जाएगा तो हम नहीं बोल सकते अभी, ठीक है। अभी मुझे इतना डायग्राम मिल चुका है। अब आगे का मैं सेंटेंस पढ़ती हूँ। क्या बोल रहा है, M is grandmother of R. M क्या है, आर की ग्रैंड मदर है, दादी हो सकती है, नानी हो सकती है। अब हिंदी में क्या लिखा है हमारा, दादी है, ठीक है। एम क्या है, आर की ग्रैंड मदर है, ठीक है भाई। मुझे एम और आर का कुछ भी नहीं पता तो मैं इस स्टेटमेंट का अभी सेंटेंस का नहीं लूँगी, ठीक है। फिर क्या बोल रहा है, who is only son of O, ठीक है। अब हु किसके लिए यहाँ पे यूज़ हो गया, आर के पह-, आर के लिए, क्योंकि हु के पहले क्या है, आर है। तो आर क्या है, बेटा है ओ का, और केवल बेटा है, मतलब एक ही बेटा है ओ का, वो भी कौन है, आर, ठीक है। R is son, only son of लिखा है। ओनली यहाँ पे ये हमें बता रहा है कि ओनली का मतलब केवल, ठीक है, केवल एक ही पुत्र है उनका, कौन है वो भी आर, आर है, ठीक है। R is only son of O, ठीक है। मुझे पता चल रहा ओनली कहीं पे लिखा लिख गया, दिख गया, मतलब क्या हो रहा है हमें कि केवल एक ही है वो। ओनली सन लिखा हो, ओनली डॉटर लिखा हो, ओनली ब्रदर लिखा हो, ओनली सिस्टर लिखा हो, ठीक है। लिखा दिख गया मतलब केवल एक ही है। तो R is only son of O, R क्या है, ओ का केवल एक पुत्र है, ठीक है। हो सकता है केवल एक पुत्र है, पुत्र और नहीं होंगे, बेटे और नहीं होंगे, पर बेटियां हो सकती है, ठीक है।
इस स्टेटमेंट से मुझे ये पता चल गया कि R is only son of O, R O का बेटा है और केवल एक ही बेटा है, हो सकता है उनकी बेटियां हों पर बेटे नहीं होंगे, ठीक है। अब क्या लिख बोल रहा है, R is son of O, इतना पता चल गया, और M is grandmother of R, ठीक है। इस स्टेटमेंट को मुझे दिमाग में बैठा लेना है। अब अगला क्या बोल रहा है, N is paternal uncle of R. N क्या है, आर का पैटर्नल अंकल है। अभी मुझे एम, आर, ओ और एन के बारे में कुछ भी नहीं पता, तो मैं अभी कुछ भी नहीं बोल सकती, ठीक है। अब मैं आगे चलती हूँ, क्या लिखा है, आर हु इज़, अब हु किसके लिए यूज़ हो गया फिर से, आर के लिए। R is brother of S, अब मुझे पता है एस है यहाँ पे, एस दिया हुआ है यहाँ पे, तो अब मैं आर का स्टेटमेंट से बना सकती हूँ, ठीक है। तो चलिए अब हम बनाते हैं। क्या बोल रहा है, R is brother of, R is brother of S, R क्या है, ब्रदर है एस का, ठीक है। आर क्या है, ब्रदर है एस का। हम्म, और क्या बोल रहा था पहले, M is grandmother of R, M क्या है, ग्रैंड मदर है, एम क्या है, ग्रैंड मदर है आर की। ये इनके पापा हो गए, पापा के पापा और उनकी वाइफ क्या बन गई मेरी, ग्रैंड मदर। आर की ग्रैंड मदर कौन हो गई, एम हो गई। और क्या बोल रहा था, R is only son of O, R क्या है, ओ का केवल एक सन है, ठीक है। तो पी जब आर के पापा हो गए तो ओ क्या हो जाएंगी, इनकी क्या हो जाएगी, मम्मी, क्योंकि ओ का केवल एक बेटा है आर, तो ये क्या हो गई, इसकी बेटी हो गई, ठीक है। एस क्या हो गई, उनकी बेटी हो गई। इतना समझ आया। यहाँ पे बोला कि R is only son of O, R क्या है, ओ का केवल एक बेटा है, तो ये क्या हो गई, इसकी बेटी हो गई। और जब आर ओ का बेटा है तो पी इसका पापा है, तो ओ क्या हो जाएंगी, इनकी मम्मी हो जाएगी। आई बात समझ में आ रहा है, इतना समझ में मैं जो आप लोगों को बताना चाहती हूँ, आई होप सो कि आप लोग को ये सब क्लियर हो रहा होगा, ठीक है। अब क्या बोल रहा है, N is paternal uncle of R. अब एन क्या है, इनके पैटर्नल अंकल है, मतलब क्या है, इनके पापा की तरफ से अंकल हैं। पैटर्नल मतलब पापा की तरफ से, मैटरनल मतलब मम्मी की तरफ से। पापा की तरफ से अंकल है मतलब पापा की क्या हो गई, ये भाई हो गए। कौन भाई हो गए, एन। एन भाई है मतलब मेल मेंबर है, तो मैंने लिख दिया प्लस, ठीक है। अब आगे क्या बोल रहा है, पैटर्नल अंकल ऑफ आर हो गया, who is brother of S, यहीं से तो मुझे इस स्टेटमेंट का पूरा क्लू मिला था, ठीक है। और आगे क्या बोल रहा है, O is sister of T. O किसकी बहन है, ओ बहन है टी की, ठीक है। और क्या बोल रहा है, T is, O is sister of T is mother of W. अब यहाँ पे देखो, अभी तक हम पढ़ रहे थे हु वाला, हु वाला पढ़ा, अब यहाँ पे इज़ आ गया, तो अब मैं ये इज़ इसके लिए यूज़ नहीं होगा जो इसके पहले लिखा है, किसके लिए यूज़ होगा, जो यहाँ पे लिखा है, ठीक है। तो क्या ले लूँगी मैं, O is sister of T, O is sister of T मैंने बना दिया, ओ क्या है, टी की बहन है, पर मुझे अब इज़ बोला है तो इज़ मुझे टी के लिए नहीं लेना है, इज़ मैं लूँगी ओ के लिए। तो अब क्या हो जाएगा, O is mother of W. O क्या है, मदर है, किसकी मदर है, ओ डब्लू की, ठीक है, डब्लू की मदर है, और केवल एक ही बेटा था, तो ये दोनों क्या हो गई, इनकी बेटियां हो गई, ठीक है। मैं डायग्राम को एक बार अच्छे से लिख लेती हूँ ताकि आप लोगों को सब कुछ अच्छे से समझ आ जाए, ठीक। एल ये एम, ये इनकी मम्मी, ये इनके पापा, किनके? पी के। पी क्या है? एन का भाई है, एन पी का भाई है, ठीक है। इनकी वाइफ है ओ, इन ओ क्या है? टी की बहन है। इनकी बेटी है एस, इनके बेटी है टी, सॉरी डब्लू, एक मिनट, डब्लू, और इनका बेटा है आर, ठीक है। ऐसा हम लोगों ने डायग्राम से बनाया था, एक बार डायग्राम को रीचेक कर लेते हैं। L is father of P, L क्या है? पी के पापा है, बिल्कुल सही है। P is father of S, P is father of S, बिल्कुल सही है। M is grandmother of R, M क्या है? ग्रैंड मदर है, किनकी? आर की, सही है। Are is only son of O, R is only son of O, O का केवल एक पुत्र है आर, तो बाकी दो हमारी क्या हो गई? उनकी बेटियां हो गई, ठीक है। N is, N is paternal uncle of R, N क्या है? पैटर्नल अंकल है आर का, ठीक है भाई, बन गया। और क्या बोल रहा है? R is brother of S, R क्या है? ब्रदर है, किसका ब्रदर है? एस का, आर है अभी। और क्या बोल रहा है? O is sister of T, O क्या है? सिस्टर है टी की। मुझे टी का जेंडर नहीं पता, टी हो सकता है ओ का भाई हो, टी हो सकता है ओ की बहन हो, मैं अभी कुछ भी नहीं बोल सकती, ठीक है। और क्या लिखा है? O is mother of W, is O के लिए यूज़ हुआ है तो O is mother of W. तो ये आर बेटे थे तो बाकी दो क्या हो गई? इनकी बेटियाँ हो गई। यहाँ पे मुझे किन का जेंडर नहीं पता, सिर्फ टी का जेंडर मुझे नहीं पता है। ये हो सकता है इनका ओ का भाई हो, हो सकता है ओ की बहन हो, मैं भी कुछ भी नहीं बोल सकती हूँ, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन। सबसे पहला क्वेश्चन ये रहा आप लोगों के सामने, ठीक है। सॉल्व कीजिएगा आप लोग मेरे साथ। क्या लिखा है? How is L related to M. L क्या है? एम से कैसे संबंधित है? एल और एम ये रहे, एल एम से कैसे संबंधित है? एम का पति है एल, मतलब क्या हो गया? हस्बैंड, ठीक है। एल हस्बैंड है एम का, तो आंसर क्या हो जाएगा? हस्बैंड। जहाँ पे भी ऑप्शन पे हमें हस्बैंड लिखा दिख गया वो हमारा आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, how is P related to T. P क्या है? टी से कैसे संबंधित है? पी क्या है? टी से कैसे संबंधित है पूछ रहा है। तो अब मैं कैसे बनाऊंगी? पी टी से कैसे संबंधित है? टी की बहन है ओ, उनका पति है पी, ठीक है। मतलब how is P related to T, P कैसे संबंधित हो गया टी से? ब्रदर इन लॉ, ठीक है। कैसे संबंधित हो गया? ब्रदर इन लॉ। कैसे पता चला? टी की बहन है ओ और ओ के पति है पी, मतलब पी क्या हो गया टी के ब्रदर इन लॉ, ठीक है। इसका आंसर क्या हो जाएगा हमारा? ब्रदर इन लॉ। अब बोल रहा है अगला question, how is W related to L. W, W कहाँ रहा? डब्लू ये रहा हमारा। How is W related to L कहाँ रहा? एल ये रहा हमारा। डब्लू क्या है? एल से कैसे संबंधित है? तो एल क्या है? डब्लू के ग्रैंडफादर हो गए, इनके पापा हुए पी, उनके पापा हुए एल, मतलब ग्रैंडफादर है। और डब्लू क्या है?
डब्लू क्या है इनकी ग्रैंड डॉटर हो गई क्योंकि इनका हमने फीमेल किया है। एल के बेटे हुए पी, उनकी बेटी हो गई डब्लू, मतलब क्या हो गए, डब्लू एल से कैसे संबंधित है, डब्लू एल की क्या है, ग्रैंड डॉटर है। तो आंसर क्या हो जाएगा हमारा, ग्रैंड डॉटर, ठीक है। अगला क्या बोल रहा है, how many females are there, यहाँ पे कुल कितनी महिलाएं हैं। तो हम यहाँ पे देख सकते हैं एक तो एम है हमारी महिला, ठीक, एक है ओ है हमारी महिला, ठीक, और एक एस है हमारी महिला, ठीक, एक क्या है डब्लू है हमारी महिला, ठीक। एक दो तीन चार, एम ओ एस डब्लू, ये तो मिल गया मुझे चार। टी का जेंडर मुझे क्या है पता नहीं, हो सकता है ये फीमेल हो, हो सकता है ये मेल हो। चार फीमेल तो मुझे मिल गई, एम ओ एस और डब्लू, ठीक है। तो टी का मैं नहीं बोल सकती कि ये क्या है, फीमेल है कि मेल है। तो आंसर ऑप्शन पे क्या लिखा रहेगा, ऑप्शन पे कहीं पे भी अगर मुझे दिख गया फोर ऑब्लिक फाइव, या तो चार होंगे, एक दो एम ओ एस और डब्लू चार, या फिर पाँच हो सकते हैं। टी अगर फीमेल हो गई तो पाँच फीमेल हो जाएंगी, टी अगर मेल हो गए तो टोटल चार ही फीमेल रहेंगी। तो अगर कहीं पे ऑप्शन पे मुझे दिख गया चार और पाँच ऑब्लिक में, तो मैं क्या कर दूँगी, इसे आंसर टिक कर दूँगी। चार और पाँच लिखा रहेगा ऐसे ऑब्लिक करके, या फिर फोर और फाइव ऐसा लिखा रहेगा, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा हमारा आंसर हो जाएगा। अगर ये लिखा हुआ नहीं रहा तो फिर मैं किसे टिक करूँगी, आप लोगों को मैंने बताया था कि इस टाइप के क्वेश्चन को हम कैसा टिक कर देते हैं। फिर जब हमारा जेंडर हमें पता नहीं रहता कि ये जेंडर इसका क्या है, तो हम कैसे कर देते हैं सी एन डी। हम निर्धारित नहीं कर पाएंगे कि यहाँ पे चार महिलाएं हैं कि पांच महिलाएं हैं, ठीक है, हम नहीं बता सकते, इसलिए हम कर देते हैं C N D, can not be determined, मतलब हमें निर्धारित, मतलब हम इसे निर्धारित नहीं कर सकते, ठीक है। इतना समझ आ रहा होगा। चलिए क्लास को आज यहाँ पे एंड अप करते हैं। कल मैं आप लोगों को क्या पढ़ाऊँगी, कोडेड इनइक्वालिटी, ठीक है। कोडेड इनइक्वालिटी मतलब जैसे हैज़ का मतलब लिखा रहेगा कि ये उनका ब्रदर है, और स्टार परसेंट मतलब लिखा रहेगा सिस्टर, ठीक है, ऐसा लिखा रहेगा। तो मैं कल आप लोग को कोडेड इनइक्वालिटी पढ़ाऊँगी। अब पज़ल वाली इनइक्वालिटी आप पज़ल वाली आप Blood Relation सॉल्व कर लेते होंगे, ठीक है। कल मैं आप लोगों को कोडेड वाला Blood Relation पढ़वाऊंगी, ठीक है। पज़ल वाली Blood Relation हम सॉल्व कर लेंगे जब ये प्री एग्जाम में एक से तीन मार्क्स की आएगी। ये अभी मैंने पज़ल फॉर्म में आप लोग को फाइव मार्क्स वाला नहीं पढ़ाया। फाइव मार्क्स वाला मैं कौन से चैप्टर में पढ़ाऊंगी, जब हम पज़ल वाला चैप्टर पढ़ेंगे, सिटिंग, सिटिंग अरेंजमेंट पज़ल पढ़ेंगे, तब मैं आप लोग को ये फाइव मार्क्स वाला पढ़ाऊंगी। अभी तो मैंने पढ़ाया है जो प्री एग्ज़ाम में पूछा जाता है एक से तीन मार्क्स तक का, ठीक है, ये पढ़ाया मैंने। हम ये वाला कब पढ़ेंगे, फाइव मार्क्स वाला, जब हम पज़ल चैप्टर पढ़ेंगे, ठीक है। ये मैंने आप लोगों को पढ़ा दिया है पज़ल एक से तीन मार्क्स वाली प्री एग्ज़ाम में ये आती है, ठीक है।
कल हम कोडेड भी पढ़ लेंगे, कोडेड किस तरीके से रहती है ये सब पढ़ लेंगे, ठीक है। फिर एक बचेगा हमारा इंडिकेटिंग, इंडिकेटिंग भी मैं आप लोगों को पढ़ा दूँगी, ठीक है। चलिए क्लास को एंड अप करती हूँ। उम्मीद है मुझे कि आप लोगों को ये session पसंद आ रहा होगा। अगर ये वीडियोस आपके लिए हेल्पफुल है, आपको ये पसंद आ रहा है तो प्लीज़ इसे मैक्सिमम शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ, ठीक है। चलिए till then keep learning, keep practicing, thank you and bye bye.